नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सिवा ओनलाइन क्लासिस में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिन आर्मी की भरते के बारे में तो आप सभी देख रहे हैं, इस समय हम हैं इंडिन आर्मी की ओफिसियल वेबसाइड पर जहां पर मैं आपके लिए बताने के लिए आया हूँ कि इंडिन आर्मी में भरती में दो हैं दोस्तों को स्टार्ट हो चुकी हैं और आज हम जिस भर्ती के बारे में बात करने बाले हैं वो दोस्तों आप अगर नीचे चलेंगे यहां पर JCO-OR Indry में और यहां पर View All पर क्लिक कर देंगे तो सबसे उपर जो दोस्तों भर्ती है जो कि कल ही अपडेट हुई है आर्मी की ओफिसिल वेबसाइट पर तो यहां पर आप देख रहे हैं दोस्तों आज हम बात करेंगे ARO जैपुर रेकृट्मेंट 2021 के बारे में लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज और बता देना चाहता हूँ कि यहां पर दोस्तों काफी ज्यादा ARO में जो है भर्तियां स्टार्ट हो चुकी है जैसे देखो ARO जैपुर की सबसे उपर दिख रहे है यह भर्ती उसके बाद में ARO हिसार जो कि हर्याना में है हिसार रैली 2020 उसके बाद में आर्मी रेकृूटिंग रैली एट 180SR आर्मी की भर्ती है वो कब से स्टार्ट होने वाली है तो दोस्तों आपका इंतिजार जो है वो खतम हो चुका है और आर्मी की भर्ती है वो स्टार्ट हो चुकी है तो सबसे पहरे दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं ARO जैपुर रिप्लूटमेंट रैली 2021 के बारे में तो फिजीकल और एजूकेशन क्योलिकेशन जो भी आपके रुकार्मेंट होती है आर्मी में भरती होने के लिए वह पूरी की पूरी में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूं जिससे आप ठीक से समझ पाएं तो यहां पर दोस्तों आप देख रहे हैं इंडियन आर्मी रेली नोटिफिकेशन जैपूर सिकर और टॉंक तो यहां पर राजिस्थान के तीन जोलोकली यहां पर भरती होने बाली है जो कि है रेजिस्ट्रेशन है मतलब ऑनलाइन जो हम रेजिस्ट्रेशन करते हैं तो वो 30 जून 2020 से स्टार्ट हो चुके हैं ठीक है तो आज है दोस्तों 2 जुलाई 2020 और यहां पर 30 जून 2020 मतलब दो दिन पहले से ही यहां पर दोस्तों रेजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों आप सबी जो भी इन तीनों जिलों से रहने वाले हैं वो जाकर इस भरती में अपलाई कर सकते हैं यहां पर दोस्तों soldier gd, soldier technical, soldier clerk, skt and soldier tradesman की भरतियों होने वाले हैं और इस भरती पर अपलाई करने के लिए आपको 10th pass या फिर 8th pass भी होंगे अब तब भी आप चलेगा ठीक है तो पूरी खबर क्या है वह मैं आपको पढ़के बता देता हूं Army Recruiting Rally be held for eligible candidates ठीक है All eligible candidates of Jaipur, Seeker and Tom district For soldier gd, soldier technical, soldier clerk, skt and soldier tradesman On announcement during the period from 24 अगस्त 2020 to 31 मार्स 2021 ठीक है तो यह जो भरती थी दोस्तों इसका announcement हुआ है 24 अगस्त 2020 से 31 मार्स 2020 की बीच में यह भरती होनी है लेकिन इसके जो online registration हैं वो 30 जुन 2020 से start हो चुके हैं उसके बाद में दोस्ते हैं आपर bracket में और bold में लिखा हुआ है आप देख रहे होंगे कि exact date, location and venue of rally will be confirmed later as per covid-19 pandemic situation ठीक है तो अभी तो इसकी date आई है वो 24 अगस्त से 31 मार्स 2020 की बीच में है यह भरती लेकिन दोस्तों जो exact date होगी वो आपके लिए बताई जाएगी कुछ दिनों बात जैसे ही यह covid-19 pandemic जो चल रहा है इसके situation कुछ ठीक होती है तो आपको exact date भी बता दियाएगी 20 जून 2020 से 14 अगस 2020 के बीच में registration करना है उसके बाद में आप registration करते समाँ आपसे जो email id पूशे जाएगी उस पर आपके लिए 15 दिन पहले आपके email id पे registered email id पे admin card आ जाएगा ठीक है अभी हम बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर qualitative requirement की तो अगर आप soldier general duty के भरती देख रहे हैं मतलब gd की तो आपकी जो age limit है वो साड़े 17 साल से 21 साल के बीच में आपकी age limit होगी तो आपके लिए इसमें 1 October 1999 से 1 April 23 के बीच में आपका जनम होना चाहेंगी तब ही आप इस भरती में apply कर सकते हैं only gd के बाद कर रहा हूं यहाँ पर यहाँ पर दोस्तो हैट की जो requirement होगी वह 170 cm होगी वेट आपका 50 kg और चेस्ट आपका minimum 77 cm और 5 cm का आपको expansion करना होगा ठीक है उसके बाद में आपकी जो education qualitative requirement होगी दोस्तो education qr जिसको गोलते हैं वह होगी आपके 10th pass होना आपको अनवारिये होगा 45% mark से और किसी भी subject में आपके 33% mark से कम नहीं होना चाहेंगे तो simple 10th pass होना आपके लिए 45% mark होना चाहेंगे और किसी भी subject में आपके 33% mark से कम नहीं होना चाहेंगे तो उसके बाद में दोस्तो हम बात कर लेते हैं soldier technical की तो अगर soldier technical की आप भरती देख रहे हैं तो आपकी age होने चाहेंगे साड़े सत्रा से मलब 17.6 महिने से लेकर 13 साल तक ठीक है और आपकी जो bond date होनी चाहेंगे वो 1 October 1997 से 1 April 2003 के बीच में होना चाहेंगे है हाइट यहां पर भी दोस्तों आपकी 170 cm है technical के लिए weight 50 kg और chest 77 cm उसके बाद में आपको इसमें जो education qr की जरूरत होगी वो आपके लिए दोस्तों इंटर पास होना चाहेंगे 50% marks होना चाहेंगे और आपके पास में science में physics, chemistry और math होना अनवार यह है उसके साथ में आपके पास में English भी होना जरूरी है ठीक है और आपके जो 6 के 6 मतलब इंटर में जो 5 subject होते हैं उनके आपको पांचों subject में किसी भी subject में 40% marks से कम नहीं होन होना चाहें ठीक है इसे तरह से हम बात कर लेते हैं soldier clerk storekeeper की तो यहां पर आपकी एज सेम है साड़े सात्रा से तेर साल एक October 1997 से एक अपराइल 23 के बीच में आपका जनम होना चाहें है हाइट आपकी यहां पर रेलेक्सेस मिलेगा जैसा कि आप सभी को पता है कि clerk के लिए हाइट दोस्तों आर्म में कम ली जाती है तो वो हाइट आपकी 170 से कम होकर 8 cm कम होकर आपकी 162 सेंटिमेटर रह जाती है बाकी गेट और चेस्ट आपका सेम होगा तो clerk में भरते देखने के लिए आपको दोस्तों किसी भी सब्जेक्ट से 12 पास होना अनवारी होगा जिसमें दोस्तों आपको 60 पास 60 परसेंट मार्क्स होना जरूरी है ठीक है उसके बाद में आपके किसी सब्जेक्ट में 50 परसेंट मार्क से कम नहीं होना चाहिए ओके तो अभी बात कर लिते हैं हमें यहां पर दोस्तों कि स्विदय ट्रेट्स मंट 10 पास में भरते देख रहे हैं तो आपके पास में यह ट्रेट्स हैं स्टिवर्ड चैफ इस तरह से जो यहां पर वहसर मैं ड्र प्राइल दो जाती हैं के बीच में आपका जनम होना चाहिए और दोस्तों आपका यहां पर सबसे जरूरी बात जो है वो 170 cm हाइट होना चाहिए 48 kg वेट और 46 cm chest 10th pass simple होना चाहिए किसी subject में 30% माथ से कम नहीं होना चाहिए ठीक इसे तरह से अगर आप 8 pass traits में अगर आप 8 pass हैं मतलब 8 में class pass हैं और आप housekeeper और messkeeper की भरते देख सकते हैं age आपकी same है उसके बाद में height आपकी 170 cm होना चाहिए बेट 40 kg सीना 76 cm यहां पर दोस्तों हैट में कुछ relaxation पर दी गई है इस वीडियो का मैं part second लेकर आऊंगा जिसमें मैं आपके लिए इस वीडियो के physical और जो भी documents डिटेल होती है उसके बारे में बताऊंगा तो चैनल को subscribe कर लें क्योंकि इसी वीडियो का मैं part second जल्दी ही लेकर आऊंगा कल जिसमें मैं आपके लिए इस भरती से related पूरी जानकारी देने वाला हूँ तो चैनल दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही कल फिर में लेंगे एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार जय हिन जय भारत